ये अल्ला की मदद है उपर से ही कुद्रत ही मदद है ये भगवान अल्ला सब कर रहा है हमारे लिए उसके हम बंदे हैं हमें कोई इनसान ने नहीं करा सब उपर वाले ने किया आशिव दूफानी यार आपकी बात लोग मानिंग नहीं का है बिल्कु सही बात है, उपर वाले की कृपा से ही सब कुछ चलता है, ठीक है? करतो राय, सुनो, सुनो, करतो उपर वाला राय, जरिया हमें, जरिया हमें बना दिया नमस दोस्तो, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है, आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्य सनातन में आज हम बात करेंगे कुद्रती भोजन की अपार सफलता के बाद, जो कुद्रती बच्चे पैदा हो रहे हैं, शाहिन बाग के बाद में, उनके विशे में लेकिन उससे पहले में बात करना चाहूँगा, पिछली वीडियो के विशे में, जहां पर हमने मिया लांडे खान का एक इंटर्व्यू आपको पढ़कर के सुनाया था, जिसमें उन्होंने उस सुवर का इंटर्व्यू लिया था, जिसने की अपनी कौम के लोगों से जाकर यह इंटर्व्यू दोबारा से होगा तो हम आपके सामने उसको जरूर ले करके आएंगे, जिन लोगों ने वो इंटर्व्यू नहीं देखा है, वो जाकर के आई बटन में उस इंटर्व्यू को देख सकते हैं, लेकिन उसी वीडियो में हमने एक और प्रतिया की थी कि जिस प्रकार से रविश कुमार रिपोर्टिंग करता है, हम उस तरीके से रिपोर्टिंग करने की कोशिश करेंगे, ताकि हमको रिपोर्टिंग का रैमन मैकसे से अवार्ड मिल सके, लेकिन जब से हमने संजे रजोरा के साथ में इस रवीश कुमार को देखा है, तब से हमारा य जिसकी की एक राश्ट्रे छवी है और जिसको की अंतर राश्ट्रे छवी के चलते रह्मन मैकसेस से आवार तक दिया गया हो, ऐसे व्यक्ति भी यदि छिछोरी बातों के उपर हसेंगे, तो हम इस रह्मन मैकसेस से थोड़ा सा दूर ही रहें, तो ज़्यादा बहतर कि देखिए जी अगर इतनी बात इसलाम के विशे में कह दी गई होती तो क्या से क्या हो गया होता ये देखिए जी गणेश जी के विशे में ये कह दिया गया वो कह दिया गया यहाँ पर केवल एक ही बात कहने का मन करता है कि संबीत पात्रा जी हम कोशिश करेंगे कि अगली बार जरूर हम भारती जिंता पालिटे की सरकार लाएंगे, मोधी सरकार लाएंगे ताकि ऐसे जितने भी लोग हैं इन लोगों के उपर कार्रेवाई हो सके क्योंकि अभी तो आप विपक्ष में हैं, अभी तो आप का रोनाद होना इसी तरीके बदस्तूर जारी रहेगा, जहां एक तरफ इसकी FIR होने के बावजूद इसके ओपर कोई कार्रेवाई नहीं हुई है, वहां दूसरी तरफ एंटोनियो माईनो को एंटोनियो माईनो कहने वाले एक रिपोर्टर को बारा-बारा सारे बारा-बारा गंटे तक उससे पूशताच की जाती है, उनके जितने भी उनको एड देने वाले लोग हैं, उनसे पूशताच की जा रही है, यहां तक कि मुंबई पुलिस की कोशिश तो ये तक है, कि अब वो इसके चैनल को 20-20 घंटे तक पूछताच हो सकती है उनकी वहां तक तैयारी है लेकिन यहां पर कोई भी आपकी भावनाओं के उपर पिशाब करके चला जाता है और आप लोग विपक्ष की भाती और अपने जो रंडी रोना है वो ही रोते-रोते रह जाते हैं तो दोस्तों वापस आते हैं जरगर की तरफ शफूरा जरगर एक ऐसी एक्टिविस्ट रही है जिसके उपर बहुत सारे आरोप थे उसको तभी यानिके शाहिन बाग के समय से उठाकर के जेल में डाल दिया गया था जो शफूरा जरगर है इसके विशे में बताया जा रहा है कि यह अविवाहित है और अब ये माँ बनने वाली हैं तो हमने पिछले दिनों मुसल्मानों के मुझसे खुद ये सुना था कि अब जल जला आने वाला है मुसल्मान अब एकत्र होने वाले हैं जितने भी काफिर हैं इन सब को जहन्नम की आग में जोका जाएगा अब जल जला आ जाएगा जब इनके इस धर्ती के अंत में कियामत से पहले इसे मसी जनम लेगा। अब आप लोगों कोई पता है कि इसा मसी का जनम कैसे हुआ था बिना बाप की अुलाद थे इसा मसी अब जो हमें संकेत मिलने लगा है वाकई में कियामत का, कि एक और इसामसी अब पैदा होने वाला है, यानि कि बिना किसी बाप की उलाद पैदा होगी, और ये जो उलाद होगी, इसको कोई भी गाली ना दे प्लीज, इसको कोई भी अब शब्द ना कहे, क्योंकि इसमें एक गुंजाईश है, इसमें गुंजा हमारी माननता है कि हम तो कपड़ों की तरह शरीर को चेंज करते हैं, बदलते हैं, हमारा तो जन्म और पुनर जन्म होता रहता है, पिछले करमाशों के अधार पर हमें प्रतिफल मिलता रहता है, इसलिए इस माननता के लोग तो कम से कम सुरक्षित रहेंगे, लेकिन जिनकी मा निता उसमें है यह जो आने वाली संतान है यह अवश्यक ही रूप से वहै इसा मसी बन करके सामने आएगा जो कियामत से पहले आने वाला था और सारे के सारे अबरहामी कल्ट के लोगों को अपने साथ ले करके जाएगा आपने देखा था कि बहुत सारे एक्टिविस्ट थे ऐसे जिन्होंने अपनी गाल पर लिखवाया था फक हिंदू रास्ट लेकिन शाहिन बाग के लॉंडो ने इस बात को थोड़ा ज्यादा सीरिसली ले लिया अब हिंदू रास्ट खोजने पर उसको मिला नहीं अब मिली तो उसकी गाल अब उसने क्या किया इवन दोस्तों य या नहीं हुई किस तरीके से हुई किस तरीके से नहीं हुई इसके विशे में हमें जाने के अवशक्ता नहीं है चुकि अल्रेडी सोसल मीडिया पर बहुत सारी काने चल रही है आप लोग उने सुना हुआ एक सरदार जी है जिरो ने बहुत सारे फ्लैट बेच करके शाहिन क्योंकि 500 रुपे और बिर्यानी के साथ-साथ जो हिलती हुई कारे थी, जो डांसिंग कार्स थी, उनके जो रुज़ान है वो तो सामने आने ही थे, अब धीरे-धीरे करके और भी रुज़ान सामने आएंगे, जो जो लड़कियां इस तरीके की जो कारावास में बंद हैं, उ उनके रोने का मतलब भी ये नहीं है कि उनको जेल में डाला गया है, या रमजान आ गया है, प्रॉब्लम ये है कि जेल के अंदर वो दवाई नहीं मिलती है जिससे की इस तरीके की डांसिंग कार के जो प्रोड़क्शन है उनको छिपाया जा सके, एक डॉक्टर है, इतना कह दिया कि भीया आपको उस टाइम पर प्रोटेक्शन यूज करनी चाहिए थी, क्या आपको पता है कि उस लड़की का कितना बुरा हाल किया गया है इन जिहादी जिमातियों की तरफ से, उनको डारेक्ट मेसेज करकर के उनको गंदे गंदे मेसेज किया रहे हैं, उन इतनी तरीके से जेलते रह सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं, आप लोगोंने एक बात हमेशा सूनी होगा, कमेंट्स में भी आपने अक्सर पढ़ा होगा, कि हिंदूों के लिए अक्सर ये बात यूज की जाती है, कि तु गुफा का पैदाइस है, तु नियोक की पैदाइस है और तु बाबा की पैदाइस है, तु आसाराम की पैदाइस है, क्या ये लोग आज अपने इस विश्यम बताएंगे कि ये बच्चा किसकी पैदाइस है, हो सकता है मेरी इस बात पर कुछ लोग भड़क जाएं, हो सकता है कुछ लोग कहें कि देखिए इनको महिलाओं का सम् जमान और अपमान की बात तो बिलकुल भी ना सिखाएं। क्योंकि वो माँ बहने भी माँ बहने हैं जिनके उपर इस तरीके के लांचन लगाया जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति किसी तथे को आजकल सोसल मीडिया पर रखता है सीधे उसकी माँ बहन को गाली दी जाती है। तो ऐसे समय में उनके पतिशरी कहां पर हैं। ऐसे समय में यदि मालो के वो विवाहिता है तो वो व्यक्ति कहां है जिसकी वजह से वो आज इस इस्तिती में पड़ी हुई है। तीसरी चीज कि प्रोटेस्ट के बीच में क्या इतना समय मिल जाता है कि ताकि वो अपने बच्चे भी पैदा कर सके। मैं फिर से कहूँगा कि प्रॉब्लम ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो जेल में है। प्रॉब्लम ये है कि जेल में होने की वज़ा से वो दवाईया नहीं मिल पाई हैं जिनकी वज़ा से इसको छिपाया जा सकता था। अब ये दुनिया के सामने उजागर हो चुका है। हलाकि इन लोगों के लिए बहुत बड़ी बात नहीं है जो लोग रात दिन मा बहनों को गाली देते हों उसका reason है क्योंकि उन लोगों की नजर में मा बहनों की इज़त सिर्फ इतनी सी ही है और उसके पीछे शिक्षा वो काम करती है जो बच्पन सेन को सिखा जाती है कि चाच पैसलिम ही है तो इनकी नजर में कोई गलत नहीं है लेकिन इसके अलावे जितने भी लोग है कि धना वो सारे के सारे इनकी नजर में विए बीचारी हैं दो बच्चे पैदा करना इनकी नजर में मरधनगी है महिलाओं को हलाला के माध्यम से निकाह मुताह के माध्यम से या फिर बचपन से ही जो उनके सामने शर्ते रख दी जाती हैं उनके माध्यम से ये सब कुछ आम है लेकिन यदि कोई अपने जनसंख्या नियंतरण के विशे में सोच ले कोई अपने देश के विशे में सोच ले कोई अपनी फैमिली मेनेजमेंट के विशे में सोच ले कोई ये सोच ले के रिसॉर्स और जो हमारी पॉपुलेशन है उसमें एक अच्छा रेशो कायम हो जाए तो सीधे सीधे ये उनकी मरदानगी पर सवाल उठा देते हैं, सीधे सीधे उन लोगों के उपर सवाल उठता है, जो भी लोग थोड़ी सी भी, थोड़े से भी open minded होते हैं, वहाँ पर इनका तुरन शरिया कूद करके आ जाता है, लेकिन आज यदि यही विशेन के खुद के घर में हो गया, तो आज ये लोग उसको पीडिता बता रहे हैं, कि उसको उठा करके जेल में डाल दिया गया है, हमारा सिर्फ इतना कहना है कि पीडिता तो है, लेकिन जो उसको पीडित करके गया है, कम से कम उसके विशे में तो पता होना चाहिए, जहाज पर बैठने से प गिरा हुआ नहीं कि आपको वहां से बुक ना करें, वो बुक तो करेगा, लेकिन दो महीने पहले खिलाए हुवे गुल, दिस टाइम पर फूल बन करके खिलेंगे, वो जाड़ु की तरफ फूल बन करके खिलते हैं, वो अंदर से बाहर की तरफ फाढरते हो निकलते हैं, और दूसरों की तरफ उंगली उठाने से पहले अपनी तरफ देख लीजिए। पांच हजार, दस हजार साल पुरानी बात उठाने वाले पांच दस घंटे में ही किस तरीके से बिल बिलाने लगे, सोसल मीडिया ने आज ये बता दिया है। किसी विकती ने फक्त हिंदू रास्टन को किस तरफ, किस एंगल में seriously ले लिया है, हम लोगों को पता लग गया है। शाहिन बाग में अकसर क्या होता था हम लोगों को पता लग गया है। इस से ज़्यादा हमें जानने की आवशकता नहीं हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर ये वीडियो आपको जानकारी से भरपूर लगे तो इसको सब के साथ में शेयर अवश्य करें मेरे संग बोली सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय जय हिंद बंदे मातर